हेलो दोस्तों, मैं हूं गौरव और आप देख रहे हो rare science information, because your knowledge is my responsibility. दोस्तों, इंडिया के एक आदमी ने तीस एम एल के आसपास liquid Nitrogen को पी लिया था। उसके बाद उसके साथ क्या हुआ ये हम वीडियो में आगे जानेंगे। दोस्तों, liquid Nitrogen को कूलेंट के तौर पर इस्तेमाल में लिया जाता है बहुत सारी चीजों में, जैसे कि आइसक्रीम और साइंस प्रोजेक्ट्स में भी। liquid Nitrogen वैसे तो एक कॉमन ही एलिमेंट है जो मिट्टी में, हवा में और समुद्र में पाया जाता है। liquid Nitrogen Nitrogen की फॉर्म में होता है, पर फिर उसे एक प्रोसेस से गुजारा जाता है जिसे बोला जाता है फ्रैक्शनल डिस्टिलेशन। फिर फ्रैक्शनल डिस्टिलेशन के बाद नाइट्रोजन liquid Nitrogen में बदल जाती है और ये दो केमिकल एटम्स के साथ बनी होती है। ये बहुत ही ज्यादा ठंडी होती है, जाहिर सी बात है। इसे फूड और मेडिसिन को प्रिजर्व करने के लिए यूज में लिया जाता है। इसका बॉइलिंग पॉइंट लगभग एक सौ पचानवे पॉइंट आठ डिग्री सेल्सियस होता है। अब आप सोच रहे होंगे कि ये इतनी ठंडी होती है तो इसे आखिर किसमें स्टोर किया जाता होगा। वैसे तो ये वीडियो इस टॉपिक पर नहीं है, पर आपको नॉलेज के लिए बता देता हूँ। इसे कुछ स्पेशल तरह के कंटेनर्स में स्टोर किया जाता है और इन कंटेनर्स को बोला जाता है डिवर फ्लेक्स। और इन कंटेनर्स में दो तरह की दीवारें होती है और उन्हीं दीवारों के अंदर एक इंसुलेटिंग वैक्यूम होता है। और ये जो आप इस समय छेद देख रहे हैं, इसे इसलिए रखा जाता है ताकि जब गैस ज्यादा बन जाए तो एक्स्ट्रा गैस बाहर निकल जाए और वो सिलेंडर फटे ना। तो दोस्तों, अब जानते हैं कि क्या होगा अगर आपने liquid Nitrogen को पी लिया। मान लो कि आपने तीस एम एल liquid Nitrogen को पी लिया, जिसका टेम्परेचर लगभग एक सौ पचानवे पॉइंट एक डिग्री सेल्सियस होगा। जैसे ही आपने इसे अपने मुंह में डाला तो ये इतनी ठंडी होने के कारण आपकी टंग यानी जीभ के मसल्स को नष्ट कर देगी। आपके अंदर टेस्ट की क्षमता ही नहीं बचेगी। अब वो आपकी फूड पाइप में जाना शुरू हो जाएगी, पूरी फूड पाइप जम जाएगी और इस समय वो दुनिया की सबसे गंदी पेन होगी जिसे आप इस समय फील कर रहे होंगे। फिर liquid Nitrogen आपके स्टोमक में पहुंच जाएगी और वहां होगा एच सी एल, और एच सी एल और liquid Nitrogen के बीच जब रिएक्शन होगी तो वो गैस में बदलना शुरू हो जाएगी। मतलब liquid nitrogen H C L के साथ रिएक्ट करके गैस में बदलना शुरू हो जाएगी लिक्विड से। दोस्तों, जिस प्रकार हमारी बाहरी स्किन बहुत ही हार्ड और मजबूत होती है, उसी तरह हमारी इनर स्किन यानी अंदर की स्किन बहुत ही मुलायम और सॉफ्ट होती है और वो liquid Nitrogen जैसे एलिमेंट्स को संभालने के लिए नहीं बनी, क्योंकि वो इस तरह के एलिमेंट्स को झेल नहीं सकती। और अब आपके अंदर की स्किन पूरी तरह से फटना शुरू हो जाएगी और आपके टिश्यूज डैमेज होना शुरू हो जाएंगे। इसी कारण से आपका ब्लड भी डैमेज यानी गंदा होना शुरू होने लगेगा। और हम यहाँ ऐसा समझ रहे हैं कि आप हॉस्पिटल नहीं पहुंच सकते। अब इस समय अब इस समय आप दुनिया के सबसे खतरनाक पेन को फील कर रहे होंगे। अब इंटरनल ब्लीडिंग भी स्टार्ट होना शुरू हो जाएगी, आपके अंदर खून बहना शुरू हो जाएगा। इतने समय में liquid Nitrogen खत्म होना शुरू हो जाएगी, लेकिन आपकी दर्द वैसे ही रहेगी और आपके जो टिश्यूज डैमेज हो गए थे वो भी वैसे ही रहेंगे और आप उसी तरह तड़पते रहेंगे। लेकिन अब जो liquid Nitrogen आपके स्टोमक में थी और गैस बन रही थी, अब आपका पेट किसी बैलून की तरह फूलना शुरू हो जाएगा और कुछ समय बाद अगर आपको हॉस्पिटल या डॉक्टर नहीं मिला तो वो बैलून फट जाएगा, यानी आपका पेट पूरी तरह से फट जाएगा। ऐसे ही इंडिया के एक आदमी ने तीस मिलीलीटर liquid Nitrogen को पी लिया था। उसके साथ बिल्कुल ऐसा ही हुआ था जैसा मैंने आपको इस वीडियो में बताया है। इससे ही मिलती जुलती एक स्टोरी है। अमेरिका की एक लड़की का बर्थडे था और उसी बर्थडे वाले दिन वो पार्टी कर रही थी और पार्टी में उसने liquid nitrogen वाली शराब पी ली। हालांकि वेटर द्वारा उसे बताया जाना था जब शराब में liquid nitrogen डाली जाती है तो उसके कुछ समय बाद शराब को पीना चाहिए, लेकिन उसने तुरंत शराब को पी लिया और उसके साथ भी बिल्कुल वैसा ही हुआ, लेकिन उसे डॉक्टर मिल गया और वो भी बच गई। पर वो अमेरिका में थी और उसने उस बार पर केस ठोक दिया और बहुत बड़ी रकम हेठ ली। दोस्तों, आपके आसपास और आजकल तो यूट्यूब पर भी बड़े सारे डेंजरस केमिकल्स होते हैं, बिना जानकारी के आपको उनके साथ खेलना नहीं चाहिए। नाइट्रोजन तो कुछ भी नहीं है, इससे भी बहुत सारे खतरनाक केमिकल्स इस दुनिया में मौजूद हैं जो कि आपकी कुछ ही समय में जान ले लेंगे। दोस्तों, केमिस्ट्री में एक बहुत ही मशहूर कहावत है कि अगर कोई केमिकल खतरनाक नहीं है तो वो दूसरे केमिकल के साथ रिएक्ट होके एक खतरनाक केमिकल में बदल सकता है। तो दोस्तों, ऐसे केमिकल से हमेशा दूर ही रहना चाहिए, बिना जानकारी के इनको छूना नहीं चाहिए। तो बस दोस्तों, यही होगा आपके साथ अगर आपने liquid nitrogen पी ली। हाँ, मैंने आपको पूरा नहीं बताया है क्योंकि कुछ छोटे बच्चे भी इस वीडियो को शायद देख रहे हों। तो अगर आपको ये वीडियो अच्छी लगी हो तो इस वीडियो को लाइक करें, अपने दोस्तों के साथ शेयर करें और चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें ऐसी ही वीडियोस के लिए। तो मैं चलता हूँ, मिलता हूँ आपको अगली वीडियो में। होप कि आपसे फिर मुलाकात हो।